आज हम दई को तड़का लगाएंगे जितना दई होगा उसका डबल पानी डालेंगे आप देख सकते हैं कितना सारा दई है यह आदे लिटर से थोड़ा ज्यादा है चलिए तड़का लगाते हैं बर्तन को मैंने पहले से गरम रखा है एक बड़ा चमस तेल दालेंगे तेल गरम हो चुका है आधा चमस राई दालेंगे ग्यास का फ्लेम पूरा कम कर लेंगे आधा चमजीरा डालेंगे एक बड़े सा इसकी प्यास को बारी कट कर लिया है वो डालेंगे चार हरी मिर्च है उसे भी मैंने बारी कट कर ली है वो डालेंगे खोड़ा सा कड़ी पत्त डालेंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, प्यास का कलर चेंज हो गया है, आधा चमच हल्दी पाउडर दालेंगे, एक चमच नमक दालेंगे, गैस का फ्लेम मेडियम है, अच्छे से मिक्स कर लेंगे, आप देख सकते हैं, प्यास पक रही है, अब इसमें हम यह दई दालेंगे, और जल्दी से पानी डालेंगे दाई को मैंने फेटा नहीं है मिक्स कर लेंगे बागी का पानी भी एड़ कर देंगे ये बन गया हमारा दाई तड़का इसको उबा लेंगे नहीं बस गरम करेंगे नमक टेस्ट कर लेंगे थोड़ा सहरा धनिया डालेंगे दाई गरम हो गया है गैस बन कर लेंगे और इसे चावल के साथ परोसेंगे ये रहे गरमा गरम चावल और ये हमारा दाई तड़का बगारे वाला दाई इस तरह मिक्स करेंगे और खा लेंगे ऐसे अच्छे अच्छे वीडियोस के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और ये जटपट वाला खाना है जब हम चावल बना लेंगे और समझ में नहीं आएगा कि सबजी क्या बनाएं अगर घर में दई है तो दई तड़का कर लेंगे और धूप के दिन चल रहे है दोफिर का खाना हलका होगा तो अच्छा रहेगा और दई सबसे पेस्ट होता है एक बार ट्राई ज़रूर करना और मुझे कमेंट्स में बताना के आपको दई तड़का कैसा लगा और अगर मेरे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सबस्क्राइब कर लें मिलते हैं एक और रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई बाई